ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। bjp में जो महाभारत चल रही है उसको लेकर के हम चर्चा कर रहे हैं। vasundara विरोधी दूसरा खेमा जो है वो भी पिछले कुछ घंटों से सक्रियता दिखा रहा है। कल शाम को भाजपा सांसद रामदास अग्रवाल के घर पर एक बैठक बुलाई गई थी, जिसमें पार्टी प्रदेश अध्यक्ष अरुण चतुर्वेदी के साथ साथ bjp के कई नेता घनश्याम तिवाड़ी, ललित किशोर चतुर्वेदी, गुलाबचंद kataria खुद वहां मौजूद थे और वहां पर काफी सारे नेता थे। उन्होंने जो मौजूदा घटनाक्रम चल रहा है उसको लेकर के चर्चा की। उसके बाद में अरुण चतुर्वेदी ने कुछ सख्त शब्दों का इस्तेमाल किया। क्या कहा अरुण चतुर्वेदी ने, आपको सुनाते हैं।
निश्चित रूप से पार्टी के किसी भी कार्यकर्ता को अपना विषय पार्टी नेतृत्व के साथ रखने का अधिकार है। कोई भी विषय है वो पार्टी के फोरम पर पार्टी के नेतृत्व के सामने रखें। नेतृत्व जो निर्णय करेगा हम सब कार्यकर्ता उस निर्णय को स्वीकार करें। मुझे नहीं पता दिल्ली में कोई मीटिंग किसी की हुई है, मेरी जानकारी में आज कोई दिल्ली मीटिंग नहीं थी। कोई हुई है तो मुझे जानकारी उसकी नहीं है, मेरे पास कोई फीडबैक नहीं। गुलाब जी के बाद द्वारा ये डिक्लेयर करने के बाद कि यात्रा स्थगित हो गई, अब कोई।
वहीं इसी मीटिंग के बाद पार्टी के वरिष्ठ नेता ललित किशोर चतुर्वेदी ने कहा कि जिस तरह से पार्टी में हो रहा है ऐसा नहीं होना चाहिए। किसी को दबाव में लाकर इस्तीफे दिलवाना राज्य के लिए अच्छी बात नहीं है।
हमारा सिद्धांतों में मतभेद हो गया है, हम नीति में विश्वास नहीं करते bjp. छोटे मोटे कामों की क्या बात होती है ये, ये कोई अच्छा ये तो कारण एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा था जब श्रीमान गुलाब जी kataria ने अपनी उसको स्थगित कर दिया है। तो व्यक्ति से बड़ी पार्टी, पार्टी से बड़ा देश, व्यक्ति कम थर्ड। और भारतीय जनता पार्टी कार्य पद्धति में तो ये कहीं नहीं है, इसलिए वो कहती है तो क्या।
इससे पहले आपको सुनाते हैं कि गुलाबचंद kataria ने HBC NEWS से बातचीत करते हुए क्या कहा था।
इस सारी प्रकरण के बारे में उनकी राय पूछ ली जाए और उनकी राय पूछी और उन्होंने बहुत स्पष्ट कहा कि यात्रा होनी चाहिए, तारीख डिक्लेयर करिए करिए। अब जैसे ही उनका ये आदेश आया, ये इनको ठीक नहीं लगा और इसलिए वो आवेश में आकर के उन्होंने नीचे मीडिया से मुत्था भी हो गई और मैं जो है रिजाइन कर रही हूँ, ये कर रही हूँ, वो कर रही हूँ, और वापस ऊपर जा कर के जो प्रमुख लोग थे उनको भी बता दिया कि मैं रिजाइन कर दिया प्राथमिक सदस्यता से। जिस पर्पस से उनको विरोध था वही खत्म हो गया और स्वयं करने वाले ने अपने आप को विड्रॉ कर लिया। तो उसके बाद तो मैं सोचता हूँ कि ऐसा कोई कारण ही नहीं है या ऐसा कोई समझदार आदमी ये तर्क दे ही नहीं सकता कि किसके कारण से।
गुलाबचंद kataria ने भी वही बात कही कि जब यात्रा को स्थगित कर दिया गया, यात्रा को रद्द कर दिया गया, तो उसके बाद ये सारी जो एक घटनाक्रम हुआ उस घटनाक्रम के पीछे कारण क्या है। और दूसरी तरफ अगर बात करें ललित किशोर चतुर्वेदी और अरुण चतुर्वेदी हैं, उनका भी लगभग यही कहना था कि ये जो हो रहा है वो गलत है। क्या लगता है आपको वेट किया गया, वेट कर, अभी ऐश्वर्या का भी कहना था कि अरुण चतुर्वेदी खुद अपने आप सामने नहीं आ पाए जब तक कि दूसरे नेताओं को उनको सपोर्ट नहीं मिल पाया। क्या लगता है कि वाकई में सिचुएशन ऐसी हो गई है कि अब उन्हें भी सपोर्ट ढूंढने की एक खेमा बना करके, एक धड़ा बना करके तभी जाकर के एक तरीके से फाइट की तैयारी हो रही है?
आ, देखो दीपक, कुल मिलाकर भाजपा कमजोर नेताओं का समूह बन चुका है, तभी इस तरह की बातें सामने आती हैं, लगातार आ रही हैं एक के बाद एक, ये तो स्पष्ट हो चुका है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि vasundara राजे ने एक तो अपनी ताकत दिखा दी और ताकत दिखा दी और ताकत के साथ बता दिया कि जो जनप्रतिनिधि जो भाजपा के बैनर पे जीत के आते हैं वो भाजपा के साथ नहीं, उनके साथ हैं। आज 79 विधायकों में से जब 70 को वो अपने पीछे खड़ा कर सकती हैं तो निश्चित तौर पे ये साफ जाहिर होता है कि आज भाजपा की ताकत vasundara राजे बन चुकी है।
प्रताप जी, भी आपको रोकना चाहूंगा, अभी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं भाजपा विधायक गुलाब चंद kataria. kataria जी, स्वागत है HBC NEWS पर। kataria जी, अब जो एक सिचुएशन बन गई है, अब अरुण चतुर्वेदी जी ने भी कहा है कि kataria जी, अब मेरी आवाज सुन पा रहे हैं आप?
हाँ, थोड़ी सी आ रही आवाज, थोड़ी तेज करें।
जी जी जी। आ, कल जिस तरीके से प्रदेशाध्यक्ष bjp के सामने आते हैं, वो कहते हैं कि नोटिस दिया जाएगा, क्या लगता है आपको अभी तक नोटिस नहीं दिए गए हैं, ये एक समय लग रहा है, क्या है, कुछ कारण है इसके पीछे, अभी भी संकोच किया जा रहा है, क्या लगता है आपको?
इसके बारे में तो अधिकृत हमारे अध्यक्ष जी हैं, अब इसके बारे में निर्णय तो उनको ही करना है।
जी, लेकिन जो मीटिंग हुई
मैं सोचता हूँ और अधिकृत वर्णन भी वर्षन भी उन्हीं के द्वारा आ सकते हैं।
जी,
मैं तो एक पार्टी का सामान्य कार्यकर्ता हूँ और उदयपुर से विधायक हूँ, इसलिए इस बारे में अधिकृत रूप से मैं कुछ कह सकता हूँ ये तो संभव है ही नहीं।
जी,
kataria जी, kataria जी एक बहुत बड़ा, kataria जी एक कहा जाता था कि भाजपा पार्टी विद डिफरेंस है, चाल चरित्र और चेहरा बिल्कुल अलग है, लेकिन जिस तरह की बातें आ रही हैं और जिस तरह से आप जैसे कद्दावर नेता को जिसने मेवाड़ में पार्टी को सींचा, उसको इन सब दबावों में अपनी यात्रा को रोकना पड़े, तो क्या लगता नहीं है कि पार्टी का लोकतंत्र खत्म हो गया है, पार्टी में दमघोटू वातावरण बन चुका है?
ऐसा नहीं है, आज भी पार्टी बाकी पार्टी से भिन्न है। ये हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने इस यात्रा को प्रारंभ करने के लिए जिस प्रकार का निश्चय दिया, ये अपने आप में इस बात को है कि भाई हमारी पार्टी सही दिशा में सोच जो भी समय स्थिति सामने आई है उसका भी निराकरण हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी वहाँ ही बैठ के करेगी।
जी, जी,
मैं तो एक पार्टी का एक सामान्य कार्यकर्ता से लेकर के यहाँ तक आया हूँ और मैंने जिस पार्टी को अपनी मेहनत से सींचा है वो पार्टी टूटे ये मैं कभी भी नहीं चाहता हूँ, इसलिए मैंने तुरंत अपनी यात्रा विड्रॉ कर ली।
जी, जी,
और मैं आज भी चाहता हूँ कि पार्टी जिस उद्देश्य से हमने बनाई थी जनसंघ को, उस उद्देश्य को हम प्राप्त करेंगे।
पर जी,
भले छोटे मोटे हमको झटके लग रहे हैं, लेकिन अंततोगत्वा हम विजय होंगे निश्चित रूप से।
जी, पर kataria जी एक बात तो साफ है कि जिस तरह से साफ तौर पे जाहिर हो गया है कि भाजपा कैडर बेस्ड पार्टी है, चंद लोगों के चले जाने से क्या पार्टी खत्म होने का आशंका थी? यदि यदि vasundara जी, किरण माहेश्वरी या कुछ लोग पार्टी को छोड़ देते हैं, इससे क्या भाजपा खत्म हो जाएगी?
मैं ऐसा नहीं सोचता हूँ। मैं तो कोशिश यही करते हैं कि हम सब लोग साथ चलें और उस उद्देश्य को प्राप्त करें जिस उद्देश्य के लिए हम सबने अपनी यात्रा प्रारंभ की है इस राजनीतिक पार्टी के साथ जुड़ने में।
जी। जी।
अगर कहीं किसी के दिमाग में कुछ गलत फहमियाँ आ गई है तो उसे वो निकालें और उस महान उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए वो भी सही दिशा में सोचे और सही दिशा में चले।
जी। पर kataria जी, एक बड़ी बात यह आ रही है कि ये सारा का सारा मामला जो इतना बड़ा हुआ, ऐसा कहा जा रहा है कि kataria जी और किरण माहेश्वरी के बीच में जो अदावत है, वो अदावत का कारण क्या है? किरण जी आपसे इतनी क्यों खफा रहती हैं और इतनी क्यों आशंकित रहती हैं?
अब देखो, ऐसा है कि ये तो व्यक्ति व्यक्ति का सोच होगा। मैंने तो कभी किसी को अपना कोई दुश्मन समझा नहीं राजनीति में। मैं तो एक बहुत साधारण सोच का और संघ का संस्कारित स्वयंसेवक रहा हूँ और इस कारण से मेरे जीवन में तो यही कि मेरी पार्टी अच्छी से अच्छी ऊंचाई ले और जिन मूल्यों को लेकर हमने पार्टी स्थापित की है उसमें अगर कहीं हल, हल्का फुल्का भी कम कमी आती है या कमी दिखती है तो मन को एक कष्ट होता है।
जी। जी।
इससे अतिरिक्त मेरी और किसी से कोई नाराजगी नहीं।
तो किरण जी इतनी क्यों नाराज है? क्या कारण है कि आप जब उनको सही रास्ते पे ले जाना चाहते हैं तो क्या दिक्कत है उनको?
ये तो वही बता सकते हैं, मैं कैसे बता सकता हूँ उनको क्या दिक्कत है। मैं तो उनको जैसा मैं पहले सोचता था वैसे आज सोचता हूँ और भविष्य में भी यही सोचूंगा कि हम सब देश के लिए काम कर रहे हैं, पार्टी उसका एक साधन मात्र है।
जी। जी।
हमारा उद्देश्य तो देश के लिए, लोकतंत्र के लिए है और जिसके लिए पार्टी बनाई है उस उद्देश्य के लिए काम कर रहे हैं। अगर कोई बिखराव आ जाएगा तो भी इस देश में ये जो एक गुणों की श्रेष्ठता है खत्म नहीं होती है।
जी।
कोई न कोई ऐसा व्यक्ति जरूर आगे बढ़ेगा जो देश को इस सही दिशा में आगे बढ़ाएगा।
जी।
हम उसी के लिए प्रयत्न कर रहे हैं।
पर kataria जी, एक और बात है, जो पार्टी जिस तरह से दलदल बन चुकी है, ऐसा लगता है कई बार कि कभी किरण माहेश्वरी जी को, कभी और किसी को कहीं ना कहीं सेंटर के किसी नेता का सपोर्ट मिल जाता है और इसी बढ़ावे के चलते वो इस तरह की एक्शन ले लेते हैं, इस तरह की कार्रवाई कर जाते हैं।
ऐसा नहीं मानता हूँ कि पार्टी दलदल बन गई है।
जी।
पार्टी आज भी सही सोचती है, सही दिशा में काम करती है, इसीलिए तो आपने ये सारा का सारा दृश्य देखा है।
जी।
अगर पार्टी सही नहीं सोचती, सही दिशा में नहीं चलती तो ये समस्या इतना सब लोगों के सामने आती कैसे है? तो पार्टी तो सही सोच रही है, पार्टी सही दिशा में चल रही है। कुछ ऐसे विघ्न आ रहे हैं तो उनको हल करते हुए आगे निकलेंगे।
जी। अच्छा, एक और बात बड़ी जो आज पूरी जनता जानना चाहती है, जिस तरह से vasundara जी के समर्थन में सत्तर विधायक पार्टी से इस्तीफा देकर vasundara जी के साथ जाने को तैयार हैं, उसके बाद क्या लगता नहीं है कि पार्टी एकदम कमजोर सी हालत में एक छोटी सी आइडेंटिटी बन के रह गई है?
इसके बारे में तो राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष ही इसके बारे में सही और ऑथेंटिक जवाब दे पाएंगे। मैं इस बारे में कोई नहीं, मैं तो एक सामान्य कार्यकर्ता के रूप में एक जन जागरण के लिए प्रयास कर रहा था और लगा कि पार्टी टूट रही है तो मैंने पार्टी को बचाने के लिए अपने आप को विड्रॉ कर लिया।
जी धन्यवाद kataria जी। तो कुल मिलाकर kataria जी का जो स्टैंड है वो है और उन्होंने निश्चित तौर पे विड्रॉ किया, लेकिन अंदर की बात वो बोल नहीं पाए।
दीपक, क्योंकि नेताओं की एक आदत है कि जो वास्तविक बात होती है वो बोलते नहीं है और जो बाहर बताने की नहीं बात होती है उसके लिए चौराहे पे लड़ते हैं और उसे आंतरिक बात बता के फिर मीडिया को भी चुप करने की कोशिश करते हैं। ये तो एक इनकी, लेकिन वास्तव में देखा जाए तो kataria की जो एक छवि है उसके चलते kataria जी से कुल मिलाकर यही अपेक्षा थी कि वो यही बोलेंगे और जिस तरह से पार्टी में अब चल भी रही है तो हर नेता बच के भी बोलना चाह रहा है। लेकिन बड़ी बात यह आ रही है वही बात कि आखिर में जो सारी परिस्थितियां बनी हैं और निश्चित तौर पे पार्टी जब भाजपा एक दो धड़ों में सामने आ गई है, अब vasundara जी के सामने दो ही रास्ते बचे हैं, या तो अपने समर्थकों की फौज के सा, साथ केंद्र के सामने खड़े हो जाए और अपने अधिकारों के लिए और अपने सम्मान के लिए, आत्मसम्मान के लिए वो पूरी तरह से तैयार हो जाए, या दूसरी ये है क्योंकि इतना बड़ा जनसमर्थन है तो यदि पार्ट वो बाहर आती है जिसका kataria जी ने जवाब नहीं दिया तो पार्टी की पोजीशन क्या होगी, उससे वो बच गए। लेकिन सब जानते हैं कि vasundara यदि भाजपा से बाहर आ जाती है तो शायद भाजपा को दिक्कत हो सकती है।
वैसे अगर बात करें, लोगों का ये भी कहना है कि kataria की यात्रा तो एक बहाना थी, ये होना था कि पहले से उनके समर्थक, vasundara जी के समर्थक इस बात को उठा रहे थे कि उन्हें सीएम इन वेटिंग कह सकते हैं या उनको सीएम पद के लिए दावेदार हैं वो घोषित किया जाए। ये यात्रा तो केवल एक बहाना है। क्या लगता है आपको, अगर kataria जी की यात्रा नहीं आती बीच में तो किसी और बहाने से ये जो एक शक्ति प्रदर्शन है किसी और बहाने से हो सकता था?
हाँ दीपक, इसमें यदि अंदरूनी तौर पे जाया जाए तो शायद मुझे नहीं लगता कि vasundara जी को कहीं शक था कि अगर पार्टी सत्ता में आती है तो उनके अलावा कोई सीएम होगा, और ज़्यादातर बड़े नेता को भी कोई शक नहीं था। लेकिन उनके इर्द गिर्द जो अमचे चमचों का एक घेरा है, जो हमेशा उनके इर्द गिर्द पहुंचकर उन्हें घेराबंदी की कोशिश करता है, निश्चित तौर पे वो चाहता था कि किसी भी तरह से पार्टी में इस तरह का विवाद उठे और vasundara जी के साथ साथ हम भी स्थापित हो जाएं। दूसरों के कंधों पर बंदूक रखकर चलाने वाले जो कमजोर किस्म के नेता हैं, उन्होंने vasundara जी के कंधे का उपयोग किया। शायद vasundara जी भी ये समझ नहीं पाए, क्योंकि ये बात तो साफ तौर पे जाहिर है कि नितिन गडकरी से लेकर आडवाणी तक और अरुण जेटली से लेकर राजनाथ सिंह तक तमाम जब भी आए हैं वो ये कह चुके हैं कि vasundara जी निर्विवाद नेता हैं। तो इसके बाद तो कहीं शक नहीं रह जाता। अब इस बात की घोषणा की करने की कोई जरूरत नहीं रह जाती कि वो हमारे मुख्यमंत्री पद की, क्योंकि मुख्यमंत्री पद तो अभी सपने में है, क्योंकि भाजपा जो ख्याली पुलाव बना रही है वो इतना आसान भी नहीं है कि वो टोकरी में पड़ा है और उठे उसे उठाकर जेब में रख लिया जाए, ऐसी स्थिति भी नहीं है। ये एक ख्याली पुलाव है भाजपा का और भाजपा के दूसरे समर्थकों का कि भाजपा अब सत्ता में आ जाएगी, क्योंकि जितनी जो हालात है राजनीतिक तौर पे कांग्रेस भी उतनी कमजोर नहीं है। दूसरा तीसरा मोर्चा भी एक बड़ी आइडेंटिटी के तौर पे उभरता जा रहा है और जिस तरह से देश में कुल मिलाकर हालात बन रहे हैं, उसमें हो सकता है कि ralasthan में भी त्रिशंकु पार्टी आ जाए, हो सकता है ralasthan में वापस कांग्रेस आ जाए। केवल एक ही संभावना को देखकर और पार्टी के ऊपर प्रेशर बनाने का ये जो तरीका है, ये निश्चित तौर पे vasundara जी का नहीं हो सकता, क्योंकि vasundara जी को शायद कहीं शक नहीं होगा, क्योंकि उनकी बातचीत में भी साफ था, उनको जिस तरह से एक प्रकार से आगे किया गया था उससे साफ था कि वही नेता होंगे। लेकिन उनके साथ जो उनके अगल बगल जिनकी बड़ी ख्वाहिश रहती है बिना योग्यता के भी जो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, उन्होंने निश्चित तौर पे मति भ्रम कर दी। लेकिन अब ये स्थिति है कि पार्टी में vasundara जी और बाकी लोग शायद ज़्यादा साथ नहीं चल सकते। यदि साथ चले तो हम फिर देखेंगे, फिर वही कोहराम होगा, फिर वही लंका कांड होगा, फिर हम देखेंगे कि bjp के ऑफिस में वही पत्थरबाजी होगी, वही लठबाजी होगी। निश्चित तौर पे यदि vasundara जी चाहती हैं कि सत्ता में वापस आए और या भाजपा चाहती है, तो इस जो विवाद का कहीं ना कहीं अंत आज ही हो जाना चाहिए। वो पार्टी को तोड़कर हो या पार्टी के साथ रह के हो। यदि ऐसा ही रहा तो ये सड़क पे उतरने वाले विवाद, आंतरिक घरेलू संकट जिसे ये बार बार कह रहे हैं, ये घरेलू संकट बना रहेगा, शांति हमेशा ऐसी बनी रहेगी।
जी।
इसलिए यदि ये एक शांति पाठ करा के और इसका पूरा विवाद कर दें, विवाद का हल कर दें, तो निश्चित तौर पे पार्टी में कहीं ना कहीं एक दिशा में आगे बढ़ने की शायद हो सकता है संभावना बने।
तो जैसा आपने कहा कि vasundara जी को किसी ने गलत राय दी है या उनके साथ जो लोग हैं उन्होंने शायद उनको एक अलग से कुछ एक राय दी गई है, तो आपको सुनाते हैं कि भाजपा विधायक ज्ञानदेव आहूजा वो भी कुछ ऐसी ही बात कह रहे हैं कि मैडम के कोई कान भर रहा है।
उन्होंने कहा पार्टी हित में मैं यात्रा रद्द कर रहा हूं। जब उन्होंने यात्रा रद्द करने की घोषणा कर दी तो मैंने कल मैडम को यही कहा, माननीय vasundara जी को, कि भाई उन्होंने रद्द कर दी तो अब अपने को भी सारे मामले को रफा दफा करना चाहिए। कुछ लोग अपने हित में विवाद को भड़काए रखना चाहते हैं और वही थोड़ा बहुत गर्म हवा देते हैं मैडम को भी और दूसरी तरफ भी। और इस संबंध में मैं इतना ही कहूँगा कि व्यक्तिगत फिर दोबारा दोहराऊंगा, जिनका अपना इंटरेस्ट है या कुछ हवा देना चाहते हैं गर्म हवा, उस गर्म हवा की जरूरत नहीं, उनको भी समझाइश हो तो सब लोग ठीक चले।
यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद बात करते हैं कि पूरे राज्य।